हेलो इसने आज की लेक्चर में लगेंगे हम लोग कंस्ट्रक्टर ठीक है कंस्ट्रक्टर क्या हो और इसे किसने परखार के हो देगी कि इस उदको क्या देखा है सबसे पहले देखते हैं, यहां से आपका question बनता ही है, एक नए question आपका, जरूर आएगा, कोई भी types को उठाके, 12 number ले question क्या कर देता है, यहां से पूछ देता है, तो सबसे पहले देखते हैं, constructor होता है, ठीक है, तो कल आप देखें, बतलब पिसले विदियो में हम लोग class और object लेखें, तो, class और object लेएगे, क्या भाना सीख रहे है, constructor बनाना सीख रहे है, constructor ये special types के member function होते है, ठीक है, class के अंदर ही टेटा बेखार member और member function होता है, और constructors होता है going to is special-time ke member function होता है क्यों mom what is special-time memory function होता है तो जो नाम class का रहेग जैसा रहेगा वह इनाम किसका रहेगा मतलब आप जिस नाम से class बनाने ऊपको बनाना ना है जो अपने class के नाम के जैसा ही होता है जिस class के constructor बना हूँ, अगर उस class के object जब बन जाता है, तो वो automatic call हो जाता है मतलब किसी भी class के constructor बना रहे हैं तो उस 9 तुर बनेगा बनेगा, तो object बनेता है, philanthropist बनेगा, तो अब्जेत बनेगा, he c RO Âप जाता है लेकिन यूज करते हैं प्रोग्राम में लेकिन आप ध्यान करना कोई भी रिटर्ण डाई नहीं होता अगर वैलू को इंसलाइस करना हो तो अलग से उसका मेंबर फॉंक्शन बनाकर उसे अब्जेक्ट के साथ एक्सेज करना पड़ता है तो अगर दूसरा चीज भी यूज कर करते हैं तो क्या करना पड़ता है कि इसको मेंबर फॉंक्शन बना कर उसे घ्यां करना पड़ता है तो something शक और के 100 यह जैसे यह अब हम देखेंगे कंस्ट्रक्टर को कैसे करते हैं कैसे डिक्लियर करते हैं तो एक कंस्ट्रक्टर को इंसाइड आप क्लास के अंदर बना सकते हैं और एक क्लास के बाहर भी बना सकते हैं तो कैसे बनाएंगे इसको थेखो सबसे पहले लास बनाएंगे इसे मैं इसे कारे है क्लास अट बड्र क्लास की वर्ट है उसके बाद का रिम का या यह बंक यह प्राइवेट यह फिए के बाद क्या पर दरशे प्राइब हैं रागए का था पब्पलीका अब पबलीकिंकि अक driveree तो अदर ना में अके ऑस तो हम यह मना डिए juniorCOM के जाल को डिएक डिए में तो यइंक लास का नाम नहीं यह इंसने के सबखाएंila कि हुआ को अधर इसके उसको में पूपन उपन करने के लिए वस्ट लिए अधर की इससे हुत यह तो आधर DAVID प्रत मौरत तो क्लास के पर्गें का तो क्लास के रहनों सब अब च्राइब रिए के लिए इसे करो ज़िया है तो सब से पहले किया 이건 ना गेला कि वेग एभना दो किया हमें टो धाहते शाख का नाम किया ए काइब तो क्रƯका करने है। अएक त्रॉप्टर क्लास के इस के और घृच हम क्या करेंगे यह यह क्लास और यहां पर लिख देते हैं यह कुन सा ऑपरेटर है तो scope resolution operator है कुन सा ऑपरेटर है scope resolution operator और scope resolution operator क्यों लगाते हैं तो कोई भी जैसे हम constructor बना रहे हैं constructor को हमको class के बाहर क्या करना है define करना है तो हम वहाँ पर क्या लगाएंगे वहाँ पर क्या लगते हैं इस scope लगते हैं ठिक है क्या लगाएंगे scope, constructor body बोटे और यह का बजएदा close अब दोनों में बहते हैं यह क्लास के लिगर लग लगाते हैं क्लास के बाहर कर रहे हैं क्लास यहां पर क्लोस होता है वह पर क्या लगता है आपका semi-column को लगता है यहां पर क्लास क्लोस नई है लेकिन क्लास का definition रहे हैं बात मां रहे हैं ठीक है च्छांचर्टर का definition फीड, उन गदे कि आपका kone- previous frequency कि यह आपका एक्जाम्पल किसका इस बनता है तो सबसे पहले आपको बताया कि क्लास के बाहर तो कोई भी एक्जाम्पल को उठाओ और आप क्या करते हो प्रोग्राम बना सबसे पहले दो किकम, ट्वाधी तो कणि यह सका थक ले अलगता है कैसे कि उसके इसके इसके बाद में लिए अक्जाम्पल का क्या लगते है घ्लास अब पब्लीक पे अंदर क्या लिखते हैं, तो आपका member function लिखते हैं, लेकिन यहां पे class का नाम क्या है example यहां पर आपका बन जाएगा constructor, यहां पे हम क्या बना नाद ही constructor, example function, ठीक है, तो यह क्या है नाम नाम यह constructor, ठीक है, यह हमारा नाम यह प्रेंट करा रहे हैं, see how, hello what's, हम क्या create करा रहे हैं, hello what's, ठीक है, यह open का, यह close हुआ, यह class open का, यह class क्या हो गया, अबका, close हो क्या, मतलब class के inside of class, class के अंदर हम क्या बना दिया, अंस्ट्रेक्टर बना ही, अब हमारा क्या आपका, यह class क्तम होगा, तो main function है ना, open करेंगे, example, example किसका नाम है, class का, ठीक ह इसको run करा दें, output क्या आएगा, इसका, output क्या आएगा, तो hello, यह उसी complaint करा देंगे, क्या है, hello, ठीक, यह आपको क्या मिन रहे है, output, जो आपको आपको लिकोगे, वह आपको क्या हो जाएगा, output, तो यह simple program है, किसका, constructor का है, अब यह देख लो, constructor कि कितने प्रकार के होते है अब आपको आपको बता लो, constructor कितने प्रकार के होते है, चार प्रकार के, कौन-कौन सा, तो एक होता है आपका default constructor, एक parameter constructor होता है, एक होता है आपका copy constructor, और एक होता है constructor overloading, ठीक है, चार प्रकार कौन-कौन सा, एक होता है default constructor, दूसरा होता है आपका parameterized constructor, तीसरा होता है copy constructor, औ और एक होता है आपका Constructor Overloading तो चार्व का बाल के Constructor को क्या करेंगी नेक्स्ट कास्वी नहों देखेंगे ठीक, ठीक